Welcome to the channel Gyapan academy. और आज के इस Sunday Talk के वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ 10th class वाले स्टूडेंट के साथ, क्योंकि बहुत सारी है बात, तो चलिए करते हैं शुरुआत। तो सबसे पहले जितने भी 10th class वाले स्टूडेंट हैं, मेरे जितने भी व्यूअर हैं, मेरे जितने भी सब्सक्राइबर हैं, जितने भी 10th class वाले विद्यार्थी हैं जिनका एग्ज़ाम 17 फरवरी से स्टार्ट हो रहा है, उन सभी को मेरी तरफ से ढेर सारी दुआएं, आशीर्वाद और ढेर सारी शुभकामनाएँ, ताकि आप लोगों का एग्ज़ाम बहुत बढ़िया जाए और एग्जामिनर के कलम में इतनी ताकत हो कि आप थोड़ा सा कम भी लिख कर आए तो आप लोगों को नंबर ज़्यादा मिल जाए। और हाँ, जिस दिन आप लोगों का एग्ज़ाम है उस दिन आप लोगों का मूड अच्छा हो, पूरे एक्साइटमेंट के साथ आप लोग एग्ज़ाम देने जाएं, सेंटर पर जाकर और अपने सीट ढूंढ कर बैठे। और जब भी जो भी आप लोगों को मिलता है क्वेश्चन पेपर, आंसर शीट, उसको लेकर आराम से देखें। क्वेश्चन पेपर को पढ़ने के लिए आप लोगों को 15 मिनट मिलता है, क्वेश्चन को पढ़ने के लिए आपको 15 मिनट मिलता है। आप लोगों को टोटल कितना समय मिलता है? सवा तीन घंटा, तीन घंटा और 15 मिनट। तो ये 15 मिनट आप लोगों को इसीलिए दिया जाता है ताकि आप क्वेश्चन को पढ़ें और जो भी उसमें इंस्ट्रक्शन दिया गया रहता है उसको पढ़ें। अब देखिए, कई स्टूडेंट क्या करते हैं कि सबसे पहले वो जो, वो जान रहे होते हैं कि हाँ 15 मिनट क्वेश्चन पेपर को पढ़ने के लिए दिया है, ठीक है, तो सबसे पहले वो 15 मिनट क्वेश्चन पेपर को पढ़ पढ़ के ख़त्म कर देते हैं और उसके बाद वो लिखना शुरू करते हैं। जबकि आप लोगों को ऐसा नहीं करना है, ये बिल्कुल गलत है। आप लोग क्या करेंगे, जब आप लोग को क्वेश्चन पेपर मिलेगा तो आप लोग फर्स्ट पेज का जो इंस्ट्रक्शन दिया गया रहता है उसको पढ़ लीजिए। मतलब वो एक तरह से फॉर्मेलिटी होता है, पढ़ना ज़रूरी होता है, उसे मालूम चलता है कि कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है और कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही करना है, कितना सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा गया और कितना सब्जेक्टिव क्वेश्चन सही मतलब लिखना है, ठीक है। तो ये तो आप लोगों का हो गया। अब देखिए, जब आप क्वेश्चन को पढ़ना स्टार्ट करें तो मान लीजिए पहला क्वेश्चन पढ़े, उसका आंसर आप लोगों को मालूम है तो उसी के साथ तुरंत बना ही लीजिए। फिर दूसरा क्वेश्चन पढ़िए, दूसरा क्वेश्चन का आंसर नहीं मालूम है, छोड़िए, तीसरा क्वेश्चन को पढ़िए, तीसरा क्वेश्चन का आंसर मालूम है, ठीक उसी के साथ तुरंत बना भी लीजिए। तो इस तरह जो अब जब आप लोग करेंगे ना तो आप लोगों का पढ़ने का टाइम भी एक तरह से कटता जाएगा और लिखने का भी टाइम कटता चला जाएगा, और इस तरह आप लोग कम समय में लिख कर तैयार रहेंगे, क्वेश्चन का आंसर बनाकर तैयार रहेंगे। और जो पढ़े लिखे स्टूडेंट होते हैं ना, उनके लिए 2 ही घंटा काफ़ी होता है, लेकिन मतलब कुछ स्टूडेंट जो है लिखने में कमज़ोर होते हैं, इसीलिए औसत समय बना दिया गया है 3 घंटा 15 मिनट, ठीक है। तो कई सारे स्टूडेंट होते हैं जो 15 मिनट सिर्फ क्वेश्चन को पढ़कर ही काट देते हैं, फिर अब चलते हैं बनाने के लिए आंसर, जबकि आप लोगों को ऐसा नहीं करना है। क्वेश्चन को पढ़ना है और उसी के साथ अगर उसका आंसर मालूम है तो उसी के साथ बना भी लेना है। फिर अगला क्वेश्चन पढ़ना है, उसका आंसर मालूम है, तुरंत उसको बना लेना है, ठीक है। तो इस तरह आप लोग कम समय में बहुत ही अच्छे तरीके से क्वेश्चन का आंसर बनाकर तैयार रहेंगे। एक बात और मैं आप लोगों को बता दूं, और जैसा कि आप लोग जानते भी होंगे कि आप लोगों के एग्ज़ाम में जो है 100 ऑब्जेक्टिव पूछता है। जैसे कि हिंदी का एग्ज़ाम है तो हिंदी में 100 ऑब्जेक्टिव पूछेगा, इंग्लिश में 100 ऑब्जेक्टिव पूछेगा, मैथ में भी 100 ऑब्जेक्टिव पूछेगा, और उसके अलावा उर्दू में भी 100 ऑब्जेक्टिव पूछेगा और इंग्लिश में भी 100 ऑब्जेक्टिव पूछेगा।
जिसमें से आप लोग को 50 ठो का ही आंसर देना होता है, 50 ठो ऑब्जेक्टिव ही बनाना पड़ता है। अगर आप लोग 50 से ज़्यादा ऑब्जेक्टिव बनाकर आ गए हैं, बावन, तिरपन, सत्तर, अस्सी, मतलब 50 से ज़्यादा बना दिए हैं, तो शुरू से एक दो तीन कर कर 50 ठो आप लोगों का गिन लिया जाएगा और उसी का जाँच होगा। ठीक है, तो इस चीज़ को आप लोगों को ध्यान में रखना है कि आप लोग कंसंट्रेट होकर 50 ठो ही ऑब्जेक्टिव सही करके आएँ और पूरे कॉन्फिडेंस के साथ। और एक तरह से बिहार बोर्ड जो है ना, आप लोगों के लिए गिफ्ट दे दिया है, क्योंकि पहले जो एग्ज़ाम होता था ना उसमें मतलब 100 ऑब्जेक्टिव नहीं पूछता था, 60 ही ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछता था, जिसमें से 50 सही करना होता था। ठीक है, 10 ही सौ एक्स्ट्रा पूछता था। लेकिन अब जो है बिहार बोर्ड 100 ऑब्जेक्टिव कर दिया है, जिसमें से आप लोग को 50 ठो ही का आंसर देना है, 50 ठो आप लोगों को एक्स्ट्रा दे रहा है। और एक तरह से आप लोग के लिए खूबसूरत तोहफा है, क्योंकि अगर आप लोग 100 ऑब्जेक्टिव में से 50 ठो नहीं जानते हैं तो 50 ठो तो का आंसर आप लोग कॉन्फिडेंस के साथ जानते होंगे, तो 50 ठो का आप लोग एकदम बिल्कुल जो कॉन्फिडेंस है आप लोगों को वो बना कर आ सकते हैं। तो अभी का जो एग्ज़ाम है ना, ऑब्जेक्टिव में ज़्यादा मार्क्स लाना मतलब बहुत ही आसान हो गया है। और यहाँ पर मैं बात कर लूँ साइंस और एसएसटी की, तो साइंस और एसएसटी में 100 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं पूछता है। यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूँ, साइंस और एसएसटी में 20 नंबर जो है आप लोगों के स्कूल से मिल जाता है, जिस भी स्कूल से आप लोग फॉर्म भरवाए हैं उस स्कूल से 20 नंबर मिल जाता है। और आप लोगों का 80 नंबर का एग्ज़ाम होता है, जिसमें से 40 नंबर का ऑब्जेक्टिव पूछता है और 80 को ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देता है। कितना ऑब्जेक्टिव? 80 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछता है, जिसमें से आप लोग को 40 का ही आंसर टिक कर कर आना होता है। 40 ऑब्जेक्टिव आप लोग को बनाना पड़ेगा। 40 से अगर ज़्यादा बना लेते हैं, 41, 42 या फिर 50 तो बना देते हैं, तो आप लोगों का शुरू से लेकर 40 तक गिन लिया जाएगा और सिर्फ उसी का जांच होगा। ठीक है, तो ये आप लोगों के लिए बहुत ही सुनहरा मौका है, क्योंकि पहले जब एग्ज़ाम होता था ना तो उसमें साइंस और एसएसटी में सिर्फ 85 ठो क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाता था, जिसमें से 40 सही करना होता था। लेकिन अब देखिए कितना अच्छा बिहार बोर्ड बना दिया है कि अब 80 ठो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछेगा साइंस और एसएसटी में, जिसमें से आप लोग को 40 टिक करना है। तो जो स्टूडेंट को मतलब 80 में से 40 ठो क्वेश्चन का आंसर नहीं मालूम है ऑब्जेक्टिव का, तो 40 ठो तो कॉन्फिडेंस के साथ मालूम होगा ना, तो उनका 40 में 40 आ जाएगा। सोचिए कितना मतलब ऑफर दिया है बिहार बोर्ड आप लोगों के लिए। अब जरा मैं बात कर लूँ कि आप लोग का बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा था कि मतलब उर्दू के एग्जाम में हम लोग कैसे लिखें कि हम लोग का बहुत बढ़िया मार्क्स आ जाए, क्या है 100% सही तरीका उर्दू लिखने का उर्दू के एग्ज़ाम में। तो इसके बारे में मैं आप लोगों को इसके पहले वाले Sunday talk के वीडियो में ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि किस तरह उर्दू के एग्ज़ाम में उर्दू को लिखा जाता है, क्या 100% सही तरीका है उर्दू लिखने का। तो आप इसके पहला वाला Sunday talk का वीडियो देख लीजिए, जब ट्वेल्थ क्लास का एग्ज़ाम था ना तो मैं उसी वक्त बता दी थी, और 10th ट्वेल्थ वाले स्टूडेंट से मतलब दोनों क्लास के स्टूडेंट से अच्छे तरीके से मैं वहाँ पर बात की थी। तो वहाँ पर आप लोग जाकर ये देख सकते हैं कि क्या है हंड्रेड परसेंट सही तरीका उर्दू के एग्ज़ाम में उर्दू लिखने का।
ठीक है। और हाँ, एक और बात, मतलब बात पर बात आई तो याद आ गया, उस वीडियो में, Sunday Talk के वीडियो में आप लोगों का, मतलब ये मैं बताना भी भूल गई थी और आप लोग कमेंट कर कर पूछ भी दिए थे कि मतलब हम लोग उर्दू के एग्ज़ाम में उर्दू किधर से लिखेंगे। तो चलिए मैं आप लोगों को अभी मौका है बता दे रही हूँ आप लोगों को। देखिए, जैसे कि मान लीजिए आप लोगों का ये आंसर सीट है, रियल वाला नहीं समझिएगा, ये आंसर सीट का आप नमूना समझिए। ये आप लोगों का आंसर सीट है जिस पर आप लोगों को आंसर लिखना होता है, तो आप किधर से लिखेंगे, यही ना आप लोगों का क्वेश्चन था। तो देखिए, मान लीजिए आप लोग का फ्रंट पेज है, ठीक है, ये फ्रंट पेज है जिसमें आप लोग का फोटो रहता है, रोल नंबर, रोल कोड भरना होता है, ये आप लोग का फ्रंट पेज है। तो आप तो हिंदी लिखते हैं इधर से, ठीक है, लेकिन अगर आप उर्दू लिखना है, उर्दू के एग्जाम में अगर उर्दू लिख रहे हैं तो आप ये हो गया फ्रंट पेज और इसको पीछे पलट देंगे और पीछे से लिखना यहाँ से शुरू कर देंगे, बस बात ख़त्म। और किस तरह लिखना है और कैसे मतलब एग्ज़ाम में आंसर शीट को मोड़ना है, ये सारा चीज़ मैं आप लोगों को इसके पहले वाले Sunday Talk के वीडियो में बता चुकी हूँ, तो एक बार वो वाला वीडियो आप लोग देख लीजिएगा ज़रूर, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का इस चीज़ का कन्फ्यूज़न ख़त्म। और हाँ, एक लास्ट और ज़रूरी बात, आप लोगों का एग्ज़ाम सत्रह फरवरी से है ना, लगभग पाँच छः दिन में आप लोगों का एग्ज़ाम ख़त्म भी हो जाएगा। तो प्रतिदिन ऑल सब्जेक्ट का, जो जो सब्जेक्ट का आप लोगों का एग्जाम होगा, ऑल सब्जेक्ट का आप लोगों का आंसर की अपलोड होगा, ताकि आप लोग एग्जाम देने के बाद आकर मिला ले कि आप लोग का कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही हुआ है। और हाँ, अगर वीडियो अपलोड होने में थोड़ी देर हो जाए तो आप लोग धैर्य रखेंगे, इंतजार करेंगे, फर्स्ट और सेकंड पाली दोनों पाली का आंसर की तैयार कर कर इस चैनल के माध्यम से अपलोड होगा, ठीक है। तो अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो आप लोग के पास नोटिफिकेशन चला जाए, और वीडियोज़ को लाइक शेयर वगैरह कर दीजिएगा ताकि सभी स्टूडेंट के पास ये वीडियो पहुंच सके, ठीक है। तो चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।